राजधानी रांची में 10 जून की हिंसा के बाद पोस्टर लगाने और हटाने का विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। अब इस मामले में झारखंड के गृह सचिव राजीव अरुण एक्का ने पोस्टर लगाने को लेकर रांची SSP पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने हिंसा में शामिल आरोपियों के पोस्टर लगाए जाने के विधि सम्मत नहीं बनाते हुए कहा है। रांची के सीनियर एसपी सुरेंद्र कुमार झा से दो दिनों के अंदर मामले में स्पष्टीकरण मांगा है। बता दें कि बीते सोमवार को झारखंड के राज्यपाल ने डीजीपी नीरज सिन्हा से कहा था कि हिंसा मामले में कार्रवाई तेज गति से की जाए और उपद्रवियों के तस्वीरों के साथ पोस्टर चौक चौराहे पर लगाया जाए। आदेश के बाद रांची पुलिस ने बाकायदा पोस्टर भी बनवा लिया और शहर के कई चौक चौराहों पर उसे लगवा भी दिया, लेकिन एक घंटे के अंदर ही सभी पोस्टर को उतरवा लिया गया और रांची पुलिस के द्वारा बयान जारी कर बताया गया कि पोस्टर में कुछ त्रुटि है, उसे ठीक कर बाद में लगा दिया जाएगा। लेकिन SSP से स्पष्टीकरण की मांग के बाद पूरा मामला साफ हो गया है। तो बता दें कि रांची में हुए हिंसा को लेकर पोस्टर जारी किए गए थे और अब इस पोस्टर को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। रांची हिंसा में शामिल आरोपियों के पोस्टर लगाने पर SSP को नोटिस दिया गया है। वहीं बता दें कि गृह विभाग के प्रधान सचिव ने दो दिनों में जवाब मांगा है। तो राजधानी रांची में 10 जून की हिंसा के बाद पोस्टर लगाने और हटाने का विवाद थमता नजर नहीं आ रहा है। तो 10 जून को हुए हिंसा को लेकर काफी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई रांची में और उसके बाद से लगातार इस मामले पर जल्दी मांग को लेकर भी तत्परता बढ़ाई गई। वहीं बता दें कि हिंसा में शामिल आरोपियों के पोस्टर लगाए जाने को विधि सम्मत नहीं बताते हुए रांची के सीनियर एसपी सुरेंद्र कुमार झा से दो दिनों के अंदर मामले में स्पष्टीकरण मांगा है, गया है। तो खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे न्यूज रूम से हमारे संवाददाता नीरज का। नीरज, पहले तो पोस्टर लगाया गया, फिर पोस्टर हटाया गया, अब दो दिनों के अंदर SSP से जवाब भी मांगा जा रहा है, क्या है पूरा मामला?
देखिए, 10 जून को जो राजधानी रांची के मेन रोड में घटना घटी थी, उसके बाद से राज्यपाल ने SSP रांची और आईजी अभियान को राजभवन तलब किया था और निर्देश जारी किए थे कि जितने भी आरोपी हैं उस पूरे उपद्रव में जितने लोग शामिल थे उन सभी की तस्वीरें पोस्टर बनाकर विभिन्न चौक चौराहों पर लगाए जाए ताकि लोग भी जाने कि कौन लोग जो थे उस उपद्रव में शामिल थे। इसको लेकर जो है राज्यपाल के निर्देश के बाद उसके अगले दिन लगभग शाम के साढ़े चार बजे के करीब राजधानी रांची के जाकिर हुसैन चौक के पास एक पोस्टर लगाया जाता है, लेकिन कुछ ही मिनटों के बाद उस पोस्टर को हटा लिया जाता है। जब मैं उससे उनसे पूछता हूं कि ये पोस्टर क्यों हटाया गया, तो उनके द्वारा कहना था कि उन्हें निर्देश मिला है कि फ़िलहाल के लिए पोस्टर हटा दिया जाए। और उसके अगले दिन अब जबकि बात करें झारखंड के कारा विभाग से जो राजीव अरुण एक्का है, उन्होंने निर्देश जारी किया, निर्देश नहीं कहेंगे उसे शोकॉज नोटिस जारी किया है कि रा, रांची के SSP से ये जवाब मांगा है कि किसके निर्देश पे ये जारी किया गया और किस प्रावधान के तहत जो है ये जो पोस्टर है वो जारी किए गए हैं। और उस शोकॉज नोटिस में एक मेंशन किया गया है, इलाहाबाद कोर्ट का एक निर्देश है जिसमें ये कहा गया है कि पीआईएल संख्या 532/2020 में को पारित न्यायाधीश के विरुद्ध ये कार्रवाई की गई है और इसी को लेकर जो है पूरा जवाब मांगा गया है SSP रांची से। अब देखना होगा कि SSP इसको लेकर क्या कुछ निर्देश, क्या कुछ जवाब इसको लेकर देते हैं, लेकिन इतना जरूर है।
बिल्कुल बिल्कुल नीरज, लेकिन अगर मैं यूपी की बात करूं तो यूपी में कल ही पोस्टर जारी किए हैं, लेकिन इसको लेकर अभी तक कुछ भी आपत्ति नहीं जताई गई है। लेकिन रांची में गृह विभाग ने दो दिनों में जवाब मांगा है।
देखिए, पूरे जब से ये पूरी घटना घटी तो रांची पुलिस कटघरे में खड़ी हो गई है। एक तो राज्य सरकार की ओर से ये कहा जा रहा है कि, कि एक तरह की जो सावधानियां बरतनी चाहिए वो बरती नहीं गई है। उसके बाद से राजभा राजभवन तलब किया गया, राज्यपाल ने कड़ी फटकार लगाई, उसके बाद से राजीव अरुण एक्का ने फटकार लगाते हुए शोकॉज जारी किया है। ऐसे में एक चीज़ है कि सारे मामलों में रांची पुलिस ही घिस रही है और इसके साथ साथ राजनीति भी शुरू हो गई है इसको लेकर। अनुजा,
बिल्कुल नीरज, देखिए पहले पोस्टर लगाया गया, उसके बाद पुलिस की तरफ से ये बातें सामने आई कि पोस्टर में कुछ त्रुटि है, इस वजह से पोस्टर हटा दिया गया, जिसके बाद अब गृह विभाग ने दो दिनों में SSP से जवाब तलब किया है। क्या लगता है कि क्या पुलिस जो है वो राजनीतिक दबाव में काम कर रही है?
देखिए, इस साफ पता चलता है क्योंकि कुछ ही मिनटों के बाद जो है पोस्टर हटा दिया जाना, क्योंकि राज्यपाल इस राज्य के राज्यपाल होते हैं और ऐसे में वो निर्देश अपनी ओर से जारी कर जारी कर सकते हैं, लेकिन जारी करने के बाद कुछ ही मिनटों बाद पोस्टर को हटा दिया जाना इस तरह से, और क्योंकि लोग जो थे वहाँ पर पुलिस की कार्रवाई को सराह रहे थे, तारीफ कर रहे थे, लेकिन कुछ ही मिनटों बाद जब तस्वीरें वहाँ से हटाई गई तो लोगों का कहना था कि इस तरह से जब कार्रवाई कार्रवाई करना था उससे पहले जो है पोस्टर क्यों लगाए गए, क्यों हटा दिए गए उसके बाद। तो लगातार जो है इसके पुलिस को पुलिस की कार्यशैली पर लगातार सवाल निशान खड़ा होता रहा है और कई विभिन्न दल जो है इसको लेकर सवाल निशान खड़े, चाहे वो सत्ता पक्ष के हो चाहे विपक्ष के हो, दोनों जो है रांची पुलिस की कार्रवाई और कार्यशैली को लेकर सवाल खड़ा कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए नीरज। तो बता दें कि राजधानी रांची में 10 जून को हुए हिंसा को लेकर पहले तो उपद्रवियों के पोस्टर लगाए गए, फिर पोस्टर हटाए गए।
पुलिस के द्वारा ये बातें कही गई कि इसमें कुछ त्रुटि है, उसको ठीक करके फिर से पोस्टर लगाया जाएगा। लेकिन अब गृह विभाग के प्रधान सचिव ने SSP से को नोटिस दिया है और दो दिनों में जवाब मांगा है। तो इससे अब कई सवाल खड़े हो रहे हैं, क्या पुलिस राजनीतिक तनाव के में काम कर रही है? तो ऐसे कई और भी सवाल खड़े हो रहे हैं। लेकिन अभी SSP को दो दिनों में दो दिनों में उन्हें जवाब देना है। और बता दें कि गृह विभाग के प्रधान ने SSP को नोटिस जारी किया है। तो पूरा मामला 10 जून के हिंसा के बाद से लगातार इस तरह के मामले जो है सामने आते रहे हैं। बता दूं कि इसको लेकर मेन रोड में सुरक्षा व्यवस्था के काफी पुख्ता इंतजाम किए गए थे। उपद्रवियों के खिलाफ पुलिस लगातार कह रही थी कि जिन्होंने अपराध किया है उन्हें बख्शा नहीं जाएगा।